साथियों, आज आपने, जब मैं आपसे बात करते हुए, तो बात करते हुए मैं एक और पक्ष आपके सामने रखना चाहता हूँ. आज कल हम देखते हैं कि जहां जहां प्राकुरूतिक आपदा आती हैं, कही बाड, कही चक्रवाती तुभान, कही भूसकलन, तो हमारे NDRF के साथ ही पूरी मुस्तधि के साथ वहां नजर आते हैं. आपदा के समय एंडी आरेव का नाम सुनते ही लोगों में एक विश्वाद जगता है। ये साख एंडी आरेव ने अपने बहत्रीन काम से बनाई हैं। आज लोगों को ये भरोसा है कि आपदा के समय एंडी आरेव के जवान हमें जान की बाजी लगा कर भी बचाएंगे। एंडी आरेव में भी तो जादारदर पुलिस बस के जवान होते हैं। आपके ही साथ ही होते हैं। लेकिन क्या यही भावना, यही सम्मान समाज में पुलिस के लिए हैं। NDRF में पुलीस के लोग है, NDRF को संबान भी है, NDRF में काम करने वाले पुलीस के जमान को भी संबान है लेकिन समाज ही व्यवस्ता वैसा है क्या, आखिर क्यों, इसका उत्तर आपको भी पता है जन मानस में ये जो पुलीस का negative perception बढ़ा हुआ है, ये अपने आप में बहुत बड़ी चुनावती है कोरोना काल की सुरुवात में महसूस किया गया था कि ये perception थोड़ा बढ़ा है क्योंकि लोग जब वीडियो देख रहे थे, सोचल मीडिया में देख रहे थे, पुलीस के लोग गरीबों की सेवा कर रहे हैं, भुके को खिला रहे हैं, कहीं खाना पका करके गरीबों को पहुंचा रहे हैं, तो एक समाज में पुलीस के तरफ देखने का, सोचने का लेकिन अब फिर वही पुरान इस्तिती हो गई है आखिर जनता का विश्वास क्यों नहीं बढ़ता है साख क्यों नहीं बढ़ती साथियों देश की सुरक्षा के लिए कानून व्यवस्ता बनाए रखने के लिए आतं को मिटाने के लिए हमारे पुलीस के साथ ही अपनी जान तक नुशावर कर देते हैं कई कई दिन तक आप गर नहीं जा पाते हैं त्यहारों में भी आपक्सर आपको अपने परिवार से दुर रहना पड़ता है लेकिन जब पुलीस की इमेज की बात आती है तो लोगों का मनोभाव बदल जाता है पुलीस में आ रही नई पीडी का ये दाईत्व है कि इमेज बदले पुलीस का ये नेगेटिव परसेप्शन खत्म हो ये आप लोगों को ही करना है आपकी ट्रेनिंग आपकी सोच के बीच बर्सों से चली आ रही पुलीस डिपार्टमेंट की जो स्थापित परंपना है उसने आपका हर रोज आम्रिया सामना होना ही होना है सिस्टिम आपको बदल देता है या आप सिस्टिम को बदल देते हैं ये आपकी ट्रेनिंग आपकी इच्छा शक्ति और आपके मनोबल पर निर्भर करता है आपके इरादे कौन से हैं किन आदर्सों से आप जुड़े हुए हैं उन आदर्सों की परिपृती के लिए कौन संकल पे लेकर करके आप चल रहे हैं वो ही मेटर करता है आपके बिहवार के बाबत में ये एक तरह से आपकी एक और परिच्छा होगी और मुझे भरोसा है आप इससे भी सफल होंगे जरूर सफल होंगे